इस वीडियो के माध्यम से हम जानेंगे patterns of nursing education and training programme in India. India के अंदर nursing से रिलेटेड कौन कौन से कोर्स करवाए जाते हैं और कौन से ट्रेनिंग प्रोग्राम करवाए जाते हैं और उनको करने के लिए क्या क्या ELIGIBILITY CRITERIA होना चाहिए।
Levels of nursing education in India. India में nursing से संबंधित कौन कौन से कोर्स करवाए जाते हैं और उनके लिए क्या क्या एलिजिबिलिटी होती है, तो इसके बारे में आज की वीडियो के अंदर हम जानेंगे। तो सबसे जो छोटे लेवल का कोर्स होता है वो रहता है A N M, auxiliary nurse and midwifery. उसके बाद आता है GNM, तो ये डिप्लोमा कोर्स होता है, इसको हम कहेंगे General Nursing and Midwifery. तीसरा रहेगा Basic Bachelor of Nursing, जिसे कहेंगे bscnursing. चौथा रहेगा Post Basic Bachelor of Nursing, इसे हम कहेंगे post basic BSc nursing.
Master degree के अंदर रहेगा mscnursing, तो इसे हम कहेंगे Masters in Nursing और Master of Philosophy in Nursing, जिसे हम कहेंगे mphil. phd level का रहेगा Doctorate in Philosophy in Nursing, जिसे हम कहेंगे phd in nursing.
और कुछ सर्टिफिकेट कोर्स होते हैं, तो ये रहेंगे पोस्ट बेसिक डिप्लोमा कोर्स और nurse practitioner course. अब हम जानेंगे कि जो anm है उसको करने के लिए हमारे पास क्या-क्या ELIGIBILITY CRITERIA होना चाहिए। इसको करने के लिए सत्रह ईयर्स एज होनी चाहिए, मिनिमम सत्रह ईयर्स एज होनी चाहिए और ये लड़कियों के लिए करवाया जाता है, मतलब जो फीमेल कैंडिडेट होती है वही इसको कर सकती है। और जो मैक्सिमम एज है वो पैंतीस साल की होनी चाहिए। तो जिनकी एज सत्रह से पैंतीस साल की है वो इस कोर्स को कर सकती है। इसमें एडमिशन के लिए आपको ट्वेल्थ पास होना चाहिए, वो किसी भी फील्ड में हो या आर्ट्स, साइंस, मैथ, वो कोई भी इसको कर सकता है और वो जो स्टूडेंट है वो मेडिकली फिट होना चाहिए। अब हम जानेंगे GNM कोर्स के बारे में। इसको हम कहेंगे General Nursing and Midwifery. तो इसके लिए क्या-क्या ELIGIBILITY CRITERIA होना चाहिए, तो जो स्टूडेंट GNM करना चाहता है उसकी एज मिनिमम सत्रह और मैक्सिमम पैंतीस साल के बीच में होनी चाहिए। सेवनटीन और थर्टी फाइव ईयर्स के बीच वाले स्टूडेंट इस कोर्स को कर सकते हैं। ये डिप्लोमा कोर्स होता है और इसके लिए हमें ट्वेल्थ पास होना चाहिए साइंस सब्जेक्ट से, जिसमें फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी में हमारे पास चालीस परसेंट मार्क्स होने चाहिए। और ऐसे स्टूडेंट जिन्होंने anm किया है तो वो GNM कर सकते हैं और स्टूडेंट मेडिकली फिट होना चाहिए। अब हम जानेंगे bscnursing. तो जो bscnursing है उसके लिए क्या-क्या ELIGIBILITY CRITERIA रहता है, तो इसके लिए भी जो एज है वो सत्रह से पैंतीस साल के बीच में होती है और इसको करने के लिए ट्वेल्थ पास होना चाहिए और हमारे पास फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी में पैंतालीस परसेंट मार्क्स होने चाहिए और स्टूडेंट मेडिकली फिट होना चाहिए। तो ऐसे स्टूडेंट bscnursing कर सकते हैं। Post basic BSc nursing, तो इसको करने के लिए ट्वेल्थ पास होना चाहिए और ऐसे स्टूडेंट जिन्होंने GNM किया है, General Nursing and Midwifery course किया है,
और वो स्टेट नर्स रजिस्ट्रेशन काउंसिल में रजिस्टर्ड हो तो ऐसे स्टूडेंट भी पोस्ट बेसिक BScnursing कर सकते हैं और कैंडिडेट को मेडिकली फिट होना चाहिए। mscnursing, तो इसको करने के लिए क्या क्या ELIGIBILITY CRITERIA रहता है, तो ऐसे स्टूडेंट जिन्होंने bscnursing की है तो वो mscnursing कर सकते हैं और bscnursing में कम से कम 55% मार्क्स होने चाहिए, तो ऐसे स्टूडेंट mscnursing कर सकते हैं। ये अलग-अलग सब्जेक्ट में करवाई जाती है।
मास्टर इन फिलोसफी में एडमिशन लेने के लिए nursing के अंदर ऐसे स्टूडेंट जो एडमिशन लेते हैं तो वो दो प्रकार से इसको कर सकते हैं। एक तो रहता है रेगुलर बेसिस पे और एक रहता है पार्ट टाइम बेसिस पे। जो रेगुलर बेसिस पे करना चाहता है उनके लिए एक साल का रहेगा और जो पार्ट टाइम कोर्स करना चाहता है उनके लिए दो साल का रहेगा। अब हम जानेंगे phd in nursing. Nursing में कौन phd कर सकता है, तो ऐसे स्टूडेंट जिन्होंने mscnursing कर रखी है वो phd कर सकते हैं। जो रिसर्च करना चाहते हैं nursing में तो वो लोग phd कर सकते हैं। और india के अंदर जो मेन छः कॉलेज है वो है college of nursing NIMHANS Bangalore, R A K college of nursing New Delhi, C M C college of nursing Vellore, C M C college of nursing Ludhiana, government college of nursing Thiruvananthapuram, government college of nursing Hyderabad. इसके बाद में भी अभी बहुत सारे कॉलेज खुल गए हैं अलग-अलग स्टेट में, तो वो phd कर सकते हैं nursing के अंदर। अब कुछ पोस्ट बेसिक डिप्लोमा कोर्सेज भी india के अंदर करवाए जाते हैं nursing के अंदर, तो वो रहेंगे post basic diploma in oncology nursing, post basic diploma in course of practitioner in midwifery, post basic diploma in neonatal nursing, post basic diploma in psychiatric mental health nursing, post basic diploma in emergency and disaster nursing. तो इन फील्ड में जो स्टूडेंट nursing में डिप्लोमा कोर्स करना चाहते हैं वो कर सकते हैं। जानेंगे नर्सेज प्रैक्टिशनर इन midwifery, तो ये जो कोर्स है उसके लिए क्या-क्या ELIGIBILITY CRITERIA होना चाहिए। तो ऐसे स्टूडेंट जिनका स्टेट रजिस्ट्रेशन काउंसिल में registered nurse and registered midwifery के रूप में रजिस्ट्रेशन हो, तो ऐसे स्टूडेंट इस कोर्स को कर सकते हैं और उनके पास staffnurse का एक साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए, वो मेडिकली फिट होना चाहिए।